हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल यूट्यूब टेट फैक्ट में। तो हमारा आज का वीडियो हिंदी व्याकरण के क्रम में चौथा भाग है और इसमें हम बात करने वाले हैं पराश्रित ध्वनियों की। तो हिंदी व्याकरण में पराश्रित ध्वनियों को जो है तीन भागों में बांटा गया है। आइए देखते हैं ये स्वर ध्वनियां कौन-कौन सी हैं। पहली है अनुस्वार। अनुस्वार का जो चिन्ह होता है वो ऊपर एक बिंदी होती है, किसी भी अक्षर के ऊपर आप एक बिंदी लगाते हैं उसे अनुस्वार कहा जाता है। और इसकी जो ध्वनि निकलती है वो नाक द्वारा निकलती है, जैसे अंग, दंड, अंजलि। दूसरा है अनुनासिक। अनुनासिक का जो चिन्ह होता है चंद्रबिंदी, चांद के ऊपर एक बिंदी दी जाती है और इसकी जो ध्वनि होती है नाक व मुंह दोनों द्वारा निकलती है, जैसे ढांचा, आंत, चंदन। और तीसरा है विसर्ग। विसर्ग में दो चिन्ह दिए रहते हैं, दो बिंदु जो है दिए रहते हैं, जिसको अ की मात्रा भी हम लोग कहते हैं। और इसका जो उच्चारण होता है सामान्य रूप से ह की ध्वनि होता है, यानी कि इसका जो उच्चारण है विसर्ग का वह ह की ध्वनि देता है, जैसे प्रातः, प्रायः, अंतः, स्वतः। तो ये आपने देखा हिंदी व्याकरण में पराश्रित ध्वनियां तीन हैं, अनुस्वार है, अनुनासिक है और विसर्ग है। यहाँ पे कुछ चीजें हम नोट में आपको बताने जा रहे हैं, जिसमें अनुस्वार और विसर्ग को, अनुस्वार और विसर्ग को क्या माना गया है, स्वर और व्यंजन दोनों माना गया है। ध्यान रखिएगा कि अनुस्वार और विसर्ग को स्वर और व्यंजन दोनों माना गया है और इसे अयोगवाह भी कहा जाता है। इसके अलावा जो भी हमारे जो स्वर होते हैं वो कंठ से बोले जाते हैं और हमेशा क्या होते हैं, वो अल्प प्राण होते हैं। और तीसरी चीज है सघोष व्यंजन, अघोष व्यंजन और हल। तो सघोष व्यंजन की पहचान आप कर लीजिए। ये जो अक्षर दिए हुए हैं इन्हें हम सघोष व्यंजन कहते हैं। घ, अंग, ज, झ, ञ, ड, ढ, ण, ध, द, न, ब, भ और म। और अघोष व्यंजन है क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प, फ, श, स, स। उसके अलावा आता है तीसरा है जो है हल। हल के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, व्यंजनों को जो है शुद्धता पूर्वक व्यक्त करने के लिए हल चिन्ह का प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों आपके यूपी टेट और सी टेट एग्जाम्स के लिए पराश्रित ध्वनियाँ काफ़ी महत्वपूर्ण थी और इसको हमने बहुत कम में शॉर्ट में जो है समझाने का प्रयास किया है ताकि आप अपने पेपर को अच्छे से कर सकें। तो दोस्तों आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा, हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट देना मत भूलिएगा और इसके साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो धन्यवाद।